दर्शकों, आज बात करेंगे कि अगर आपकी जन्मपत्री में सूर्य और बुध साथ साथ बैठे हैं तो आपके जीवन पर क्या प्रभाव डालने वाले हैं, ऐसे कौन से विषय होते हैं जिन पर वो सबसे ज़्यादा असर डालना चाहते हैं, क्या वो आपके व्यक्तित्व में कुछ बहुत डिफरेंट सी चीज़ देंगे जो बाकी लोगों के पास नहीं होगी। और एक बात ध्यान रखना, बहुत लोग हैं आप जिनकी जन्मपत्रियों में सूर्य और बुध साथ साथ हैं, तो फल क्या रहेगा और आखिर ये दोनों युति बनाकर हमसे चाहते क्या हैं, हमसे मांगते क्या हैं, हमें क्या परिवर्तन करना चाहते हैं, इस विषय पर विस्तार से आज बात करेंगे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, सूर्य और बुध की युति बहुत कुंडलियों में होती है और कई बार तो बुध अस्त भी होते हैं सूर्य के साथ बैठने के कारण। इसमें मैं गणितीय आधार पर बिल्कुल नहीं जा रहा हूं, सिर्फ ये बात कह रहा हूं कि सूर्य और बुध साथ बैठे हैं तो आपके व्यक्तित्व पर सबसे पहला प्रभाव क्या डालते हैं। दर्शकों, मन के अंदर ना एक अलग तरह का ऐसी स्थिति बना देंगे जिसे हम कहते हैं अकेलापन। यह अकेलापन भीड़ में भी होगा, अर्थात बचपन से लेके बुढ़ापे तक सूर्य और बुध की युति एक एहसास ये दिलाती ही रहती है। अब सवाल ये उठता है कि क्या आपको ये अकेलापन अच्छा लगता है? क्या आप सही में भीड़ में शामिल हो जाना चाहते हैं या कुछ अकेले ही रहना चाहते हैं? इसके दो मतलब निकल के आते हैं जब सूर्य और बुध की युति है आपकी जन्मपत्री में। आप जब किसी तरह का चिंतन मनन करना चाहते हैं तो आप अकेले रहना चाहते हैं। आप कहेंगे आचार्य जी ऐसा तो सभी चाहेंगे। नहीं दर्शकों, आपको किसी अपने करीबी के विषय में भी कोई निर्णय लेना है ना, जैसे किसी से रिश्ता रखना है या तोड़ना है, किसी की बात पर गंभीरता से विचार करना है, किसी के ऊपर इन्वेस्टिगेशन करना है यानी जासूसी करनी है, तो सूर्य और बुध आपको अकेला रखना पसंद करेंगे उस समय युति बनाकर। परंतु भीड़ में यानी ग्रुप में भी खूब मजे करते हो, इसलिए मैंने बोला ये जो अकेलापन है ना, इसका मोटिव अलग है दर्शकों। ये मोटिव है रिसर्च, रिसर्च और रिसर्च, यानी एनालिसिस, एनालिसिस और एनालिसिस। इसका मतलब ये रहा जब भी किसी चीज़ की गहराई में उतरना है तो ये युति आपको वो अकेलेपन का फायदा देगी। कुछ घंटे चाहिए, कुछ समय चाहिए जब आप उस चीज़ की गहराई में उतर जाओगे। आप अपने पार्टनर को भी नहीं बताते हो। कौन सा पार्टनर, क्या प्रोफेशनल पार्टनर की बातें कर रहा हूँ दर्शकों, ये आपके जीवन साथी की बात भी हो रही है। आप प्रेम बहुत करेंगे, साथ बहुत निभाएंगे, परंतु कुछ बातें तो ऐसी हैं जो अपने जीवन साथी से भी नहीं करेंगे। इसलिए ऐसा नहीं कि आप उन्हें कम समझते हैं, परंतु मैंने आपसे कहा ना, चिंतन और मनन वो अकेले ही होगा।
ये काबिलियत सूर्य और बुध दोनों मिलकर देते हैं। देखिए दर्शकों, उसका एक कारण है। ज्योतिष शास्त्र के कुछ उदाहरणों में बताया गया है कि सूर्य क्या है, राजा, बुध क्या है, राजकुमार। अब जब ये दोनों अपने देश और प्रजा के बारे में बात करेंगे तो ज़रूरी तो नहीं है ना सबको उस मीटिंग में बुला लें। तो ऐसे ही आप हो, जब आप अपनी ज़िंदगी के कुछ विषयों में बात करोगे, अपनी ज़िंदगी को इम्प्रूव करना चाहोगे, तो सूर्य और बुध की युति उस इम्प्रूवमेंट में नहीं चाहते कि आप किसी से कोई डिस्कशन करें। इसीलिए आपको एक खास ध्यान रखना है कि आप जो भी प्लानिंग्स करते हैं उसका पहले से ढोल मत पीटिए। सूर्य और बुध की युति नेगेटिव इफेक्ट देना शुरू कर देती है। आपकी प्लानिंग को जब आप इम्प्लीमेंट करने चलते हैं तो उसमें दस दिक्कतें खड़ी कर देती है, और जबकि बहुत साधारण होंगी वो बातें, पर आपने पहले से ही सब जगह ढोल पीट दिया कि हम ये करने वाले हैं, अरे हम तो बहुत आसानी से कर लेंगे, आपको पता नहीं है हम में कितना अनुभव है। ये वो नेगेटिविटी है जो सूर्य और बुध की युति मिलकर आपके अंदर डाल रही है। तो कहने का तात्पर्य अभी तक कंक्लूसिव फॉर्म में क्या रहा कि आप अकेले रह के अच्छे से किसी टॉपिक पर रिसर्च करना चाहते हो और फिर ग्रुप में उसे एंजॉय भी करना चाहते हो। कहीं पर ऐसा नहीं है कि आप कोई डिप्रेस्ड व्यक्ति हैं या डिप्रेशन के कारण आप अकेले जाके रह रहे हैं। क्षमा चाहूँगा अगर किसी को बुरा लगे इस बात का, पर कहना यही चाहता हूँ कि डिप्रेशन से दूर रहते हैं सूर्य और बुध युति वाले लोग। कहने के लिए वो कभी किसी को नहीं बताएंगे उन्हें क्या कष्ट हो रहा है, परंतु उस कष्ट का निवारण करने के बाद ज़रूर बता देंगे। चलिए इसी युति से संबंधित ना दर्शकों, आपके व्यक्तित्व के हिस्से की बात करते हैं जो बचपन से शुरू होती है। अभी मैंने नॉर्मल वे में आपको कुछ बात तो बताई है। अब बचपन में सूर्य और बुध की युति क्या प्रभाव डालती है? बचपन में दर्शकों आपको कुसंगति में डालती है। अब यह कुसंगति नाम तो बड़ा बुरा लग रहा है कि ये कुसंगति यानी हमारी संगति खराब होगी। बात तो सही है दर्शकों, सूर्य और बुध की युति शुरुआती दौर से ही आपको ऐसे ऐसे लोगों से मिलवाएगी, ऐसी ऐसी चीज़ें दिखाएगी, ऐसी ऐसी संभावनाएं बनाएगी कि आपको स्वयं पर शक होने लगेगा कि हमारा करेक्टर खराब तो नहीं हो रहा। लेकिन यही सूर्य और बुध की युति है जो आप में एक बहुत अच्छे तरह का संयम देती है। तो अपने संयम को बना के रखिएगा, जैसे कि चंदन के पेड़ पर सांप वाली बात सुनी होगी ना, तो बिल्कुल ऐसी ही है सूर्य बुध की युति। आप हैं वो चंदन का पेड़, पर सांप आप पर लौटेंगे, यानी कुसंगति। आपको बस वो जहर अपने अंदर आने नहीं देना है, आपको अपनी खुशबू को मिटाने नहीं देना है, यानी संयम बना के आगे चलना है। ये बचपन और जवानी की बात इसलिए बताई है दर्शकों कि आप कहेंगे आचार्य जी हमारा तो बीत चुका, क्यों बता रहे हैं, आपकी संतान नहीं है क्या?
आपके अपने चाहने वाले नहीं हैं जो कम उम्र के हैं, उनकी कुंडलियों में जब सूर्य और बुध होना तो खास ध्यान रखिए उनके ऊपर संगति का बुरा प्रभाव कहीं ऊपर इतना ना पड़ जाए कि फिर वो संयम शक्ति को छोड़ दें। हाँ, थोड़ा सा संयम बना लेंगे, फिर ये सूर्य बुध की युति उसी बात को अनुभव के तौर में तब्दील कर देती है। इस अनुभव का फायदा क्या होता है? सबसे पहला फायदा ये होता है दर्शकों कि आप जब कोई शिक्षा करते हैं यानी एजुकेशन लेते हैं तो उसको पूरा करते हैं नहीं, थोड़ा सा अधूरा छोड़ देते हैं, थोड़ा सा देर लगाते हैं, थोड़ी सी विलंब करते हैं। कारण वो संगति है ना, उसके कारण नहीं है, सिर्फ आपको दिमाग में जो घोड़े दौड़ाने की आदत है ना, उसके कारण है। जानबूझकर ऐसी बात कह रहा हूं, लेकिन इसका फायदा भी है। क्या फायदा है? जब डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में घोड़े दौड़ाओगे दिमाग के तो रिजल्ट तो आएगा, पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में देर हो जाएगी। इस कारणवश सूर्य बुध की युति वालों को कई बार मैंने देखा है या तो क्वालिफिकेशन अधूरी रह जाती है या डबल टाइम लगता है, ट्रिपल टाइम लगता है उस एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को पूरा होने में। साथ ही जब व्यवसाय यानी करियर क्षेत्र की बात आती है, कार्य क्षेत्र की बात आती है, तो उस समय सूर्य और बुध की युति आपको एजुकेशन और क्वालिफिकेशन से ज़्यादा लाभ देगी आपके अनुभव का, क्योंकि आपने जो अभी तक अलग-अलग फील्ड में देखा, सीखा, समझा और स्वयं रिसर्च करी बिना किसी को बताए, उसका लाभ आपको आपके कार्य क्षेत्र में मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि बुध आदित्य योग है दर्शकों। कहने का मतलब बुद्धि से मिलके सूर्य के तेज में जो बढ़ोतरी हुई वो कमाल है। आप ही सोचिए, कोई बुद्धिमान राजा क्या-क्या नहीं कर सकता। तो सूर्य, राजा, बुध, बुद्धिमान, अर्थात दोनों मिल गए आपके साथ, तो आप इसी पे ध्यान दीजिए। साथ ही दर्शकों, आज आपसे एक बात और कहूंगा। अक्सर आप ये प्रश्न पूछते हैं कि आचार्य जी हमारा लगन भाव में बैठा हो तो क्या फल देगा, पंचम में बैठा हो तो क्या फल देगा। बता तो सकता हूं, पर आज मैं चाहता हूं कुछ आप भी बताइए। अर्थात आप सिर्फ एक लाइन में लिख के बताना कि सूर्य बुध अगर लगन में बना रहे हैं युति तो क्या प्रभाव देंगे, पंचम में बना रहे हैं तो क्या प्रभाव देंगे। उदाहरण के तौर पर एक या दो भाव का बता देता हूं। अब बाकी लोग ये ना सोचें कि आचार्य जी ने हमारा नहीं बताया, पर सिर्फ एक दो भाव का बता के बाकी सबको ऐसे ही कमेंट बॉक्स में बताना है। जैसे सूर्य और बुध की युति अगर तृतीय भाव में बन गई तो इसका मतलब क्या रहा? इसका मतलब ये रहा दर्शकों कि जो आपके मित्रगण होंगे ना, उनके साथ आपको बहुत ज़्यादा नियंत्रण के साथ रहना है, उनके साथ मिलके कार्य नहीं करना है। मित्रों को मित्र ही रहने दीजिए। अगर आप कार्य क्षेत्र में तब्दील करेंगे तो दिक्कतें आएंगी। चलिए इसके ही बिल्कुल सामने पड़ता है नवम भाव, उसकी भी बता देते हैं कि अगर सूर्य और बुध नवम भाव में बैठे हैं युति बनाकर तो क्या फल देंगे। इसका मतलब ये है कि आप अपने परिवार और परंपराओं के साथ चलेंगे तो ज़रूर, पर अपने तरीके से चीज़ों को देखते और समझते हुए। कई बार इसके कारण मतभेद हो जाते हैं, झगड़े हो जाते हैं परिवार में और घर के बड़े लोग आपसे नाराज़ भी हो जाते हैं। तो विस्तार तो बहुत सारा है, वर्णन तो बहुत सारा है, आप भी सिर्फ एक एक लाइन में अपना अनुभव बताना, सिर्फ यही लिखना कि भाव कौन सा है और उसमें आपको क्या फल मिला। जरा देखते हैं बाकी दर्शकगण भी कैसा अनुभव करते हैं। तो चलिए अपनी बात को और तरीके से आगे बढ़ाते हैं दर्शकों, और ये बताता हूँ कि सूर्य बुध की युति आपके वैवाहिक जीवन यानी आपके जीवन साथी के साथ किस तरह का संबंध रखते हैं। दर्शकों, यहाँ पर जब आप जीवन साथी का चयन करने जाते हैं, चाहे किसी भी भाव में हो सूर्य बुध, यहाँ पर युति बनाते हुए वो आपके अंदर एक चीज़ तो डाल देते हैं कि आप जरा अपने आप को गलत कम ही समझते हो, हमेशा उंगलियां उठाते रहोगे। लेकिन ये उंगलियां उठाने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है दर्शकों कि आप झगड़ा कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आपको अपनी बात मनवानी ही मनवानी है। वो सुना होगा ना आपने, साम दाम दंड भेद, कैसे भी करके बुध आदित्य योग है भाई, फील तो करोगे ही अपने आप को राजा जैसा, तो इसके कारणवश अपनी बात मनवानी ही मनवानी है। अब यहीं पर भाव अनुसार स्थितियां बदल जाएंगी, बात मनवाने के लिए जीवन साथी के साथ अगर सूर्य बुध की युति है तो। साथ ही दर्शकों, सूर्य बुध की युति एक और कमाल की चीज़ देती है आपको, और वो होती है कोई ना कोई गुप्त विद्या आपको आएगी ही आएगी, ये बात पक्की है। कैसी गुप्त विद्या? देखिए ना दर्शकों, मान लीजिए आप इंजीनियर बने, आप कहेंगे हमारे मित्र तो बहुत सारे थे जो इंजीनियर बने, लेकिन आप इंजीनियरिंग में कुछ ऐसा करोगे जो आप लोगों की परेशानियों का हल करोगे, जिसे हम कहते हैं ट्रबल शूटर। तो ट्रबल शूटर तो वही बनता है जिसने चीज़ को बहुत गहराई से रिसर्च किया होता है। इसलिए बोल रहा हूँ कि आप कहीं ना कहीं सूर्य और बुध की युति के कारण वो गुप्त ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं जो उस विषय में होता है। इसलिए सिर्फ गुप्त ज्ञान में अलग-अलग दिशाओं में मत चले जाना। कहने का तात्पर्य यही है, आपकी जो फील्ड है उसी फील्ड में इतना गहरे उतर के आप वो नॉलेज ले लेंगे जिसके कारण आपकी डिमांड बनी रहती है। लेकिन कभी-कभी अपनी सोचने की स्थिति के कारण जब आप अपने संबंध बिगाड़ते हैं ना किसी के साथ, तो उसके कारणवश थोड़ा टकराव ज़्यादा ही हो जाता है। आपके कार्य क्षेत्र में ये बात बार-बार होती है। ऐसा इसलिए होता है दर्शकों क्योंकि सूर्य सुनने वाले तो किसी की है नहीं, और बुध के साथ बैठकर बुद्धिमानी जो दे दी तो आपको यही एहसास दिलाते हैं कि आप गलत नहीं हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप हमेशा गलत होते हैं, लेकिन दर्शकों थोड़ा सा अपने व्यक्तित्व का हिस्सा बदलिए। सूर्य बुध की इस युति को अगर आप बहुत फ़ायदे में तब्दील करना चाहते हैं ना, तो सामने वाले की सुन भी लीजिए। बुरा लगेगा भाई आपको ये बात, परंतु इस कारणवश कई बार आप अपनी अपॉर्चुनिटीज़ छोड़ देते हैं। जैसे एक उदाहरण के तौर पर आपको बताता हूँ कि आप कंपनी में बहुत हाई लेवल पर अगर आप जॉब कर रहे हैं, एकदम से आपके खिलाफ कोई कॉन्स्पिरेसी हुई और आप इतना नाराज़ हो गए कि आपने नौकरी पर लात मार दी। इतने वर्षों का एक्सपीरियंस, इतनी हाई पोजीशन के कारण आपने एकदम से आपके अंदर एहसास आया, मैं क्यों करूं ये जॉब, ये लोग ऐसा करेंगे इतने सालों के बाद भी, इतने वर्षों के बाद भी, मैंने तो इनको इतनी सेवाएं दी। बस ये मत करना दर्शकों, सूर्य बुध की युति है ना, तो थोड़ा सा अपना प्रैक्टिकल फ़ायदा सोच लीजिए। जब आप इमोशनल फ़ायदा सोचते हो ना तो गड़बड़ हो जाती है। तो दर्शकों, इस युति के बारे में मैं जितना भी बताऊं उतना कम है, क्योंकि ये बुधादित्य योग है। सूर्य और बुध साथ साथ रहने वाले ग्रह हैं जो अधिक हमारे जीवन पर प्रभाव डालते हैं। सूर्य हमारी आत्मा है, बुध हमारे बुद्धि का कारक है, और वो भी उस बुद्धि का कारक जो इस जन्म में हमारे साथ चलेगी। तो देखिए ना, बहुत कुछ है इसके अंदर। तो जो मैंने बताया आपको कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। साथ ही दर्शकों, अगर आप हमारी युति से संबंधित अन्य वीडियोस देखना चाहते हैं तो उसका प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप देख सकते हैं। बहुत सारी युतियां हैं। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कैसा लगा। वीडियो लाइक कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब, बेल आइकन तो ज़रूर प्रेस करना है, तभी तो हम आप साथ-साथ बने रहेंगे। धन्यवाद।